नमस्कार, आप देख रहे हैं Mahua Khabar. मैं हाजिर हूं आपके साथ ऋतिक ठाकुर। शुरुआत करेंगे हमारे बुलेटिन Mahua Samachar की। सुप्रीम कोर्ट ने आज संपत्ति विवाद में बड़ा फैसला सुनाया है। कोर्ट ने कहा कि सभी निजी संपत्ति सार्वजनिक संसाधन नहीं है, कुछ निजी संपत्ति फिजिकल रिसोर्स हो सकती है। मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अगली सुनवाई में नौ न्यायाधीशों की पीठ ने कहा कि संविधान के असंशोधित अनुच्छेद इकतीस का पहला भाग अभी भी लागू है। पीठ में न्यायमूर्ति Hrishikesh Roy, B V Nagarathna, Sudhanshu Dhulia, J B Pardiwala, Manoj Mishra, Rajesh Bindal, Satish Chandra Sharma, Augustine George Masih शामिल हैं। संविधान का मसौदा तैयार करते समय निर्माताओं का दृष्टिकोण भविष्य की सरकार के लिए किसी विशेष प्रकार की सामाजिक संरचना या आर्थिक नीति निर्धारित करना नहीं है। आपको बता दें कि सीजेआई ने कहा कि मतदाताओं ने नियमित रूप से एक आर्थिक हठधर्मिता को खारिज कर दिया। सभी निजी संपत्तियों को राज्य द्वारा अपने अधीन नहीं किया जा सकता। गाजीपुर के शिव सर्जिकल प्राइवेट अस्पताल में डिलीवरी के दौरान जच्चा बच्चा की मौत हो गई। इसके बाद परिजनों ने अस्पताल में हंगामा शुरू कर दिया। हंगामे की सूचना पर कोतवाल दीनदयाल पांडे मय फोर्स के साथ मौके पर पहुंचे और परिजनों को समझाने की कोशिश की। बाद में परिजनों ने कोतवाली में अस्पताल संचालक के खिलाफ तहरीर दी। तहरीर के आधार पर अस्पताल संचालक के खिलाफ धारा 106 बीएनएस के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। इस घटना की पुष्टि सीओ सिटी सुधाकर पांडे ने की और कहा कि मामले की जांच की जा रही है। घटना के अनुसार तीन नवंबर को सकरा गांव की 24 वर्षीय राम प्यारी को प्रसव पीड़ा होने पर उसके परिजन उसे शिव सर्जिकल अस्पताल लेकर गए। अस्पताल में डॉक्टर ए के रॉय ने ऑपरेशन की सलाह दी और पच्चीस हजार रुपए की मांग की। इनमें से पांच हजार रुपए तत्काल जमा कराए गए। राम प्यारी खुद ऑपरेशन थिएटर तक गई, लेकिन कुछ देर बाद उसकी हालत बिगड़ी और डॉक्टरों ने उसे वाराणसी रेफर कर दिया, जहां उसे मृत घोषित किया गया। परिजनों का आरोप है कि डॉक्टर की लापरवाही की वजह से उसकी मौत हुई है। अस्पताल के डॉक्टर ए के रॉय ने आरोपों का जवाब देते हुए कहा कि मरीज को ऑपरेशन थिएटर में लाने से पहले वो घबराई और उसके बाद उसकी हालत गंभीर हो गई। उन्होंने कहा कि परिजनों को अस्पताल भेजते समय मरीज की स्थिति बिगड़ गई थी, इसलिए उसे हायर सेंटर भेजने की सलाह दी थी। एक तरफ बलिया एसपी विक्रांत वीर जनता से दुर्व्यवहार और कर्तव्य का दुरुपयोग करने वाले पुलिसकर्मियों को निलंबित कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे पुलिस वाले हैं जो जनता की सुनने, उनको न्याय दिलाने के बजाय खाकी की छवि को धूमिल करने पर आमादा है। या यूं कहें कि बलिया एसपी विक्रांत वीर का कोई खौफ नहीं है। यह हम नहीं बल्कि एसपी कार्यालय अपनी फरियाद लेकर पहुंचे एक प्रतिष्ठित सरकारी मेडिकल कॉलेज के पीड़ित डॉक्टर ने कहा। देवरिया के मेडिकल कॉलेज में पिछले तीन साल से कार्यरत डॉक्टर अमितेश कुमार यादव का आरोप है कि मेरा विवाद मेरे पाटीदार से था, जिसके द्वारा मेरी जमीन में जबरिया छज्जा निकाला जा रहा था, जिसका विरोध किया गया, जिसके बाद विपक्षी पाटीदार थाने चला गया, जहां थानेदार साहब के द्वारा हमें बुलाया गया। आरोप लगाया है कि हमारी बात सुनने के बजाय दरोगा साहब मेरे साथ दुर्व्यवहार किए, मोबाइल छीन लिया, बिना जमानत वाले मुकदमे में फंसाने की धमकी दी गई।
घंटों जमीन पर बैठा कर रखा गया। मुझे और मेरे पिता को, जो कि प्रिंसिपल के पद से हाल ही में रिटायर हुए हैं, उनको भी भद्दी भद्दी गालियां दी गई। उन्होंने बताया कि मैं एक सरकारी चिकित्सक हूं, लेकिन एक ना सुनी गई और धमकी देते हुए जबरदस्ती मेरे पिताजी से एक समझौता पेपर पर हस्ताक्षर करा लिया गया। पीड़ित डॉक्टर ने बताया कि पुलिस के इस रवैये से मैं और मेरे पिता को काफी आघात पहुंचा है। दरोगा के द्वारा मुझे और मेरे पिताजी को सबके सामने अपमानित किया गया, जिसकी शिकायत लेकर मैं एसपी से मिलने आया हूं ताकि इसकी जांच कर ऐसे पुलिसकर्मी पर कार्रवाई हो सके। प्रयागराज में जनवरी 2025 में लगने जा रहे महाकुंभ मेले में अखाड़ों के साधु संतों का आगमन शुरू हो गया है, जहां सन्यासी परंपरा के सबसे बड़े अखाड़े श्री पंचदशनाम जूना अखाड़े में साधु संतों और महात्माओं ने रविवार को पूरे राजसी वैभव के साथ नगर में प्रवेश किया। इसको लेकर जुलूस झांसी निकाली गई। वहीं जुलूस रामपुर रोकड़िया स्थित हनुमान मंदिर से पूजा अर्चना के बाद शुरू हुआ। आपको बता दें कि नगर प्रवेश में इस राजसी जुलूस में अखाड़ों के महामंडलेश्वर महंत श्री महंत जगत गुरु और दूसरे संत महात्मा शामिल हुए। वहीं जूना अखाड़े के साथ ही किन्नर अखाड़े के संतों ने भी नगर प्रवेश किया। बताया जा रहा है कि शाही रथों और बग्घियों पर सवार होकर गाजे बाजे और बैंड पार्टियों के साथ बीच अखाड़े के संत महात्मा और नागा संन्यासी नगर में दाखिल हुए। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने महापर्व छठ 2024 की तैयारियों के सिलसिले में जेपी सेतु घाट और दीघा गंगा घाट का निरीक्षण किया। आपको बता दें कि इस दौरान उन्होंने बैरिकेडिंग, सफाई, छठ व्रतियों की सुविधाओं और सुरक्षा की स्थिति का जायजा लिया और अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि छठ पर्व कल से शुरू हो रहा है, इसलिए प्रशासन को सभी व्यवस्थाओं के प्रति पूरी तरह से सजग रहना चाहिए। उन्होंने विशेष रूप से छठ व्रतियों को अर्घ देने में किसी भी प्रकार की कठिनाई न होने का निर्देश दिया। सुरक्षा, सफाई और सुविधाओं के मामले में कोई भी समझौता नहीं होना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने यातायात व्यवस्था को सुरक्षित और सुचारू रूप से चालू रखने के लिए ताकि छठ व्रतियों और श्रद्धालुओं को आवागमन में कोई कठिनाई ना हो। भागलपुर के ललमटिया थाना क्षेत्र में 2 नवंबर की रात मूर्ति विसर्जन के समय टमटम चौक पर एक नाबालिग ने एक विशेष समुदाय के धार्मिक स्थल पर चढ़कर विशेष रंग का झंडा लहराया। इसके बाद सांप्रदायिक तनाव उत्पन्न हो गया। इस घटना के संबंध में पुलिस ने प्राथमिकी दर्ज की और नाबालिग को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी को मुंगेर से गिरफ्तार किया गया है, जिस पर ललमटिया थाना में अपहरण और फिरौती संबंधित एक मामला दर्ज है। आजमगढ़ शहर कोतवाली क्षेत्र के धर्मनाल में बीती देर रात में एक घर में सिलेंडर में विस्फोट होने से घर की दीवारें ध्वस्त हो गई। वहीं आसपास के लोग दहल गए। क्षेत्र में अफरा तफरी मच गई। विस्फोट की सूचना के बाद मौके पर एसपी सिटी शैलेंद्र लाल, कोतवाली प्रभारी शशि मोली पांडे समेत पुलिस फोर्स और फायर ब्रिगेड की गाड़ियां भी मौके पर पहुंच गई। वहीं जब मामले की तहकीकात की गई तब और हैरतअंगेज कहानी सामने आई है। एसपी सिटी शैलेंद्र लाल ने बताया कि युवक मोहम्मद अजीम ने अपने घर के किचन में घटना को अंजाम दिया। उन्होंने बताया कि मोहम्मद अजीम मानसिक रूप से अस्थिर है, पहले भी इस प्रकार की घटनाओं को अंजाम दे चुका है और इसमें खुद से घायल भी हुआ है। वर्तमान घटना में वो बाल बाल बच गया और कोई भी जख्मी नहीं हुआ।
ये धर्मू नाला के पास थाना कोतवाली में एक गैस सिलेंडर का ब्लास्ट हुआ है। प्राथमिक जांच से ये पता लगा है कि मोहम्मद अजीम नाम का ये लड़का यहाँ पे जो रहता है, ये किचन में इसने आग जलाई, जिसके उपरांत सिलेंडर का यहाँ ब्लास्ट हो गया और मानसिक रूप से ये अनस्टेबल है और आसपास वाले बता रहे हैं कि इस तरह की ये आग लगाने की घटना पहले भी कर चुका है और इसको भी पहले आग लगने से इसको इंजरी आ चुकी है। पुलिस इसकी जांच कर रही है और आगे जांच उपरांत जो भी सही पाया जाएगा उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी।
किसी की घायल होने की
ना, इसमें किसी कोई आदमी घायल नहीं हुआ, मगर जो मकान था उसकी दीवार को एक उसमें क्षति पहुंची है, कोई घायल इसमें नहीं हुआ।
दिमागी रूप से
हाँ, ये बता रहे हैं, इसको जांच परीक्षण के लिए भिजवाया जाएगा। लोगों का बताना है अगल बगल मोहल्ले वालों का कि ये अनस्टेबल है जिसने ये घटना कारित करी है।
मौके पे अग्निशमन विभाग भी आया।
यहाँ पर फॉरेंसिक टीम हमारी आ गई, अग्निशमन की हमारे जांच करने के लिए, आग का कारण जांच करने के लिए हमारे फायर सर्विस भी यहाँ पर आ गई, सारे अधिकारी यहाँ पे मौजूद हैं, जांच करके सही कार्रवाई की जाए।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भाजपा के स्टार प्रचारक माने जाते हैं। सीएम ने चुनाव में जीत दिलाने की कमान अपने हाथों में ले ली है। यूपी के साथ साथ अन्य राज्य के चुनावी माहौल तैयार करेंगे। योगी झारखंड दौरे पर हैं। सीएम योगी प्रचार अभियान की शुरुआत आज कोडरमा विधानसभा क्षेत्र में एक जनसभा से किया, जहां वो भाजपा उम्मीदवारों के लिए समर्थन जुटाने के लिए तीन सभाओं को संबोधित करेंगे। पहली रैली डोम चांच के चंद्रावती स्कूल ग्राउंड में हुई, जहां वो कोडरमा से भाजपा उम्मीदवार डॉक्टर नीरा यादव के लिए जनता से उन्होंने वोट मांगा। देवरिया जनपद के महाराजा अग्रसेन इंटर कॉलेज के ग्राउंड में अपना दल एस पार्टी के उनतीसवें स्थापना दिवस मनाया गया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अनुप्रिया पटेल रही। अपना दल के कार्यकर्ताओं ने केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल का भव्य स्वागत किया। अनुप्रिया पटेल ने मंच से कार्यकर्ताओं का अभिवादन और धन्यवाद किया। इस कार्यक्रम में हजारों की संख्या में कार्यकर्ता सम्मिलित हुए। अनुप्रिया पटेल ने होने वाले उपचुनाव में एनडीए गठबंधन को वोट करने को कहा। मंच के संबोधन के समय कार्यकर्ताओं के बीच उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से बाहर हुए अभ्यर्थियों ने पोस्टर दिखाकर विरोध किया और सरकार पर सवाल खड़े किए। वंचित अभ्यर्थियों का कहना है कि ये ओबीसी और एससी एसटी की बात करते हैं और ये उम्मीद लेकर हम लोग आए थे कि हम लोगों की बातों को सुना जाएगा, लेकिन एनडीए गठबंधन से सरकार में रही मंत्री अनुप्रिया पटेल ने हमारी एक नहीं सुनी। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश मदरसा शिक्षा बोर्ड अधिनियम 2004 की संवैधानिक वैधता बरकरार रखी है। कोर्ट ने कहा कि यह धर्मनिरपेक्षता के सिद्धांत का उल्लंघन नहीं करता। इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने यह व्यवस्था देकर गलती की कि मूल ढांचों यानी कि धर्मनिरपेक्षता के सिद्धांत का उल्लंघन करने के कारण उत्तर प्रदेश मदरसा कानून को खारिज करना होगा। कोर्ट ने इलाहाबाद उच्च न्यायालय के 22 मार्च के फैसले को उस खारिज कर दिया। इसमें यूपी मदरसा अधिनियम को रद्द कर दिया गया था। आर्थिक अपराध अनुसंधान ब्यूरो और एंटी करप्शन ब्यूरो ने रिटायर्ड आईएएस अधिकारी अनिल टुटेजा, आलोक शुक्ला और पूर्व महाधिवक्ता सतीश चंद्र वर्मा के खिलाफ अपराध दर्ज किया है। ये एफआईआर इन तीनों आरोपियों के व्हाट्सएप चैट और परिवर्तन निदेशालय के प्रतिवेदन के आधार पर नागरिक आपूर्ति निगम में बड़े वित्तीय घोटाले के आरोप के संबंध में दर्ज की गई। ईओडब्ल्यू के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक चंद्रेश सिंह ठाकुर द्वारा दर्ज कराई गई एफआईआर में आरोप लगाया गया है कि पूर्व कांग्रेस सरकार के दौरान इन अधिकारियों ने राशन वितरण में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी की थी। छत्तीसगढ़ में स्वास्थ्य विभाग के एक आदेश ने डॉक्टरों का सिर दर्द बढ़ा दिया है। इसमें शासकीय अस्पताल में सेवा देने से मोह भंग हो रहा है। रायपुर के डी के एस सुपर स्पेशलिटी अस्पताल के बाद बिलासपुर, रायगढ़, दुर्ग और राजनांदगांव मेडिकल कॉलेज के 50 से अधिक डॉक्टर इस्तीफा देने की तैयारी में हैं। इस प्रक्रिया की शुरुआत दुर्ग मेडिकल कॉलेज से सोमवार से हो चुकी है। जानकारी के अनुसार दो डॉक्टर पहले ही अपना इस्तीफा दे चुके हैं। पिछले दिनों छह से अधिक डॉक्टरों ने डीन डॉक्टर तृप्ति नागरिया को एक महीने का नोटिस देकर नौकरी छोड़ने की इच्छा व्यक्त की थी। इसके अलावा 20 से अधिक डॉक्टर सामूहिक रूप से इस्तीफा देने की योजना बना रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के नए आदेश में कहा गया है कि जिन अस्पतालों में शहीद वीर नारायण सिंह आयुष्मान योजना के तहत मरीजों का इलाज किया जा रहा है, उन्हें एक शपथ पत्र देना होगा कि उनके यहाँ किसी सरकारी अस्पताल के डॉक्टर सेवाएं नहीं दे रहे। भागलपुर के ललमटिया थाना क्षेत्र में 2 नवंबर की रात मूर्ति विसर्जन के समय टमटम चौक पर एक नाबालिग ने एक विशेष समुदाय के धार्मिक स्थल पर चढ़कर विशेष रंग का झंडा लहराया। इसके बाद सांप्रदायिक तनाव उत्पन्न हो गया। इस घटना के संबंध में पुलिस ने प्राथमिकी दर्ज की और नाबालिग को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी को मुंगेर से गिरफ्तार किया गया, जिस पर ललमटिया थाने में अपहरण और फिरौती संबंधित एक मामला दर्ज है। राजस्थान में उपचुनाव से पहले कांग्रेस ने अपने 14 नेताओं के बीजेपी में शामिल होने को लेकर बीजेपी पर पलटवार किया। कांग्रेस ने कहा कि बीजेपी ने उपचुनाव में अपनी स्थिति को कमजोर होता हुआ देखकर तोड़फोड़ का रास्ता अपनाया। उसने आरोप लगाया कि बीजेपी डबल इंजन सरकार के नाम पर विपक्षी नेताओं को डरा धमकाकर अपनी पार्टी में शामिल करवा रही है। मगर बीजेपी ने इस आरोप को निराधार बताया और कहा कि कांग्रेस में गुटबाजी के कारण फूट है और वो अपनी पार्टी के नेताओं को संभाल नहीं पा रहे। सोमवार को जयपुर में बीजेपी के प्रदेश मुख्यालय में नागौर और सवाई माधोपुर के 14 वरिष्ठ कांग्रेस नेता बीजेपी में शामिल हुए। उत्तर प्रदेश में नए डीजीपी के सिलेक्शन प्रोसेस के नियमों के बदलाव पर समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने तंज कसा। उन्होंने कहा कि नए डीजीपी का कार्यकाल दो साल बढ़ाने की व्यवस्था बनाई जा रही है। सवाल यह है कि व्यवस्था बनाने वाले खुद दो साल रहेंगे या नहीं, क्योंकि कैबिनेट ने यूपी के नए डीजीपी के चयन को लेकर नए नियमों को मंजूरी दे दी है। इसमें एक पॉइंट डीजीपी के कार्यकाल को लेकर भी है। इसमें कहा गया कि पुलिस महानिदेशक का कार्यकाल दो साल का होगा। इसी को लेकर अखिलेश यादव ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर तंज कसा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने झारखंड में आज विपक्ष पर जमकर निशाना साधा। हटिया में एक चुनावी रैली में कहा, हेमंत सोरेन के एक प्रस्तावक थे मंडल मुर्मू। प्रस्ताव किया था कि चुनाव लड़ेंगे, लेकिन हवा का रुख देखते हुए फिसल गए। भाजपा का समर्थन करेंगे। मंडल मुर्मू ने यह समझ लिया है कि अब जेएमएम नैया डूब रही है और कोई डूबती नैया पर नहीं बैठना चाहेगा। राजनाथ सिंह कटाक्ष करते हुए कहते हैं कि यहां पर जेएमएम, राजद और कांग्रेस की मिलीजुली सरकार है। ये तीनों दिवाली के दगे हुए पटाखे हैं, हम जिसे कहते हैं फुस पटाखे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए तमाम खबरों के लिए सिर्फ Mahua Khabar पर।